देखिए, China पर विश्वास नहीं किया जा सकता। China का, China की हिस्ट्री देखिए, China जिसे वो कहते हैं अपने दो मुहा सांप, उस तरीके का है। एक तरफ़ दूसरी बात करता है करता है एक बात अलग और रियल चीज़ दूसरी करता है, वो टाइम लेता है और बातों में फंसाए रखना चाहता है, मैनिपुलेट करता है। केवल चलो भाई हमारी वार्ता हो रही है, लेकिन तैयारी करता कुछ दूसरी। वो पूरा विश्व जानता है, इसको इसको किसी को बताने की ज़रूरत नहीं है। सारे लोग जानते हैं कि Russia को, Russia पर China पर आप विश्वास नहीं कर सकते। पहली बात तो ये। लेकिन ये बिल्कुल आपने सही नोट किया कि अगर मध्यस्थता होती है, क्या रूस गारंटी देता है कि भाई China यही करेगा या भारत यही करेगा, जो जो बातें हुई हैं?
जय हिंद। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मिस फायर के इस नए एपिसोड में। आज हम बात करेंगे हिंदुस्तान की हिंदुस्तान की रक्षा की, हिंदुस्तान के रिलेशंस की, Russia से, हिंदुस्तान के रिलेशंस की China से, हिंदुस्तान के रिलेशंस की यूएसए से। तो आज हमारे साथ इस मुलाकात में Dr. Rameshwar Singh जी हैं मॉस्को से। Dr. Rameshwar Singh जी जहाँ एक तरफ़ हिंदुस्तान और Russia की मित्रता को बढ़ावा देते हैं, इंडो फ्रेंडशिप सोसाइटी फॉर्म उन्होंने की है, दिशा के नाम से वो जानी जाती है। वहीं दूसरी ओर Russia के पॉलिटिकल नेचर के विशेषज्ञ माने जाते हैं, पॉलिटिकल एनालिस्ट माने जाते हैं और इनका एनालिसिस यही नहीं कई जगहों पर मान्य है, कई लोगों से, कई लोगों के सवालों के ये जवाब देते हैं। तो आज हमारा सवाल रामेश्वर जी आपसे है कि हिंदुस्तान एक तरफ़ तो अपनी जीडीपी के डाउनफॉल की वजह से जूझ रहा है और इस समय जब ये वॉर टाइप सिचुएशन क्रिएट हो गई है, जो China जो China की अभी फ़िलहाल जो रणनीति है उसकी वजह से कहीं वो ताइवान पे अटैक करता हुआ दिख रहा है, कभी वो हिंदुस्तान की बॉर्डर के अंदर घुस जाता है, कभी कुछ ऐसे डायलॉग्स वो दे देता है जो कि लोगों के ऊपर प्रेशर बनाते हुए दिखते हैं। और वहीं दूसरी ओर जब यूएस भी एक आक्रामक भूमि अपनी तैयार कर रहा है, तो ऐसे समय में हिंदुस्तान के लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है कि इंटरनेशनली वो अपने मित्रों की ओर देखे। जहाँ तक बात रही यूएस से, यूएस एक नया दोस्त बनता हुआ नज़र आ रहा है, लेकिन एक बहुत पुराना मित्र Russia इंटरनेशनली जो जिसने उसे मदद करी या जो उसके साथ खड़ा हुआ हर जंग में वो पाकिस्तान के साथ जब रही और इंटरनेशनल मीडियम में भी Russia ने कहीं ना कहीं हिंदुस्तान को एक सपोर्ट दिया। तो आज आज के जो हालात बनते जा रहे हैं, आज जो पॉलिटिकल सिनेरियो Russia में है और आज जो सोशल सिनेरियो Russia में है, क्या हिंदुस्तान अगर Russia की तरफ़ देख रहा है तो वो अपने दोस्त की तरफ़ देख रहा है, वो अपने ऐसे दोस्त की तरफ़ देख रहा है जो उसके साथ खड़ा होगा या जंग होने की स्थिति में हिंदुस्तान के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़ा होगा?
सभी श्रोताओं को हमारा नमस्कार। देखिए, सिचुएशन अब बदल चुकी है। जब आप बात करते हैं 71 की या 62 की, उस समय एक तो देश और सोवियत संघ था, अब ये Russia है, बिल्कुल Russia उसी उत्तराधिकारी है सोवियत संघ का। और अगर आप देखें, फील करें तो Russia जो है, Russia के पॉलिटिकल लेवल पर, जनता के लेवल पर भारत के बारे में, भारत के तरफ़ वैसा ही मित्रता की तरह मित्र मित्र हैं जैसे पहले थे। पहली बात। अब एक तो समय बदल चुका है। अब आप देखेंगे मित्रता भी है, लेकिन बिज़नेस भी है साथ में, व्यापार भी है। तो अगर आप देखेंगे Russia कि वो किस तरफ़ जाएगा, क्योंकि Russia को एक किनारे पर इसको मत ले जाइए, इसको मत धक्का दीजिए कि अब कहो बताओ आप किसके साथ हो, क्योंकि इनके संबंध बहुत अच्छे हैं चीन से और बहुत ही अच्छे हैं भारत से। आप देखें जो भी भारत मांग रहा है, माननीय रक्षा मंत्री दो बार इस साल दो बार आ चुके, कोविड 19 के होते हुए दो बार आ चुके, चाहे वो विक्ट्री डे के दिन, चाहे वो या सीईओ की मीटिंग में, लेकिन दो बार इस दो तीन महीने में मास्को मास्को वो आए और जो भी इनकी बात, एक हाई लेवल पे उनकी मीटिंग हुई। और यहाँ देखिए, ज़रूर आपको मानना पड़ेगा कि कुछ मध्यस्थता ज़रूर रही होगी चीन की, कि सॉरी रूस की, कि रूस China China के रक्षा मंत्री को ये आ, मतलब कहना पड़ा, मीटिंग मांगनी पड़ी राजनाथ जी से, और वो मीटिंग हुई भी, जो बहुत ही लंबी चली और करीब दो से ढाई घंटे तक चली, तो जो कि शेड्यूल में नहीं था, मिलना नहीं था, वो वन टू वन मीटिंग नहीं होनी थी। दूसरा, चाहे वो आप आप देख रहे हो ए के टू ज़ीरो थ्री, आप देख रहे हो एस फोर हंड्रेड, जो अब जल्दी से जल्दी रूस देने को तैयार हो गया है। सुखोई, मिग, इसकी भी डील हुई है, जो भी जल्दी देने को तैयार है। तो इसको भी एक Russia कभी भी नहीं ये करा, नहीं जी आपको नहीं देगा या आप हम केवल चीन को देंगे, China को देंगे, नहीं। वो भारत के लिए सारे दरवाजे खोल के रखा है और जितना भी मदद हो सकती है वो कर रहा है। दूसरी चीज, इसमें भारत एक शांति प्रिय देश है, वो पूरे विश्व में शांति चाहता है और अपने अपने जो बॉर्डर के हैं देश, उनसे भी वो शांति चाहता है। लेकिन मैं ये कहता हूँ कि अगर अगर भारत में अगर हम गांधीवादी हैं तो आज उसी समय हम सुभाष चंद्र के भी फॉलोअर हैं। तो हम तब तक शांति प्रिय हैं जब तक बिल्कुल हद नहीं हो जाती नहीं जी अब कुछ नहीं करना, अब हम हम अब हमको वार ही करनी है, युद्ध ही करना है। तो इसके लिए क्या चाहिए आप बताइए।
जी।
अगर अमेरिका आज के डेट में चीन के खिलाफ है, कह रहा कि नहीं जी हम भारत का साथ दे रहे हैं, लेकिन दो आदमियों जो जो झगड़ा होती है, कोई डिस्प्यूट होता है, तो एक न्यूट्रल आदमी आता है बीच में, वो सुलह करवाता है। क्योंकि जो एक तरफा है, जो उसके तरफ आ गया उस आदमी के, उस एक पार्टी।
मैं सर इसमें मैं इस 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 बात पे आपको इसलिए रोकना चाहूँगा क्योंकि इस पर एक सवाल और बनता है सर।
जी जी।
इस पर सवाल ये बनता है सर कि पहली बात तो यूएस किस थाड़ बैठेगा ये अभी पता नहीं, इस इस लड़ाई में किस तरफ़ बैठेगा इसका अभी कोई अंदाज़ा अंदाजे ही लगाए जा सकते हैं, लेकिन एक कोई श्योरिटी नहीं है, क्योंकि एक सुपर पावर अपने वो सिर्फ़ अपना एक अपना एक पॉइंट ऑफ़ व्यू रखना चाह रहा है, अपनी अपनी शक्ति का प्रदर्शन वहाँ पे अभी कर रहा है। यदि जंग की कोई स्थिति होती है डायरेक्टली यूएस फेसिंग तो बात अलग है, लेकिन मुझे या जो अभी पूरे विश्व में जो लोग इस इस पर नज़र बनाए रखे हैं, कोई भी ये नहीं समझता है कि China डायरेक्ट फेस में अभी यूएस के साथ वॉर पे जाएगा या यूएस वॉर पे जाएगा China के साथ। लेकिन सर वहीं पे आपने पढ़ा होगा द डिप्लोमेट में एक खबर छपी थी कि by the heading should China worry about US Russia reset. तो कहीं ना कहीं ये तीन पावर्स जो हैं आपस में बात एक एक दूसरे की बात के साथ कहीं ना कहीं डगमगा रही।
अगर आप देखें, आप केवल आज के आज के डेट में आप Russia और यूएस को ही नहीं, आप तीसरा जो सुपर पावर जो आ रहा है वो है China. अब वो इन अगर आप देखें कि चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक में हो, चाहे वो वेपन्स में हो, चाहे वो ऑलमोस्ट एट्टी परसेंट जो है अपने वो वेपन्स खुद बनाता है, चाहे वो कॉपी करके, चाहे जैसे करके, चाहे वो टेस्टेड नहीं है।
हैं, केवल वीडियो पर दिख रहे हैं, लेकिन वो हाँ वेपन्स हैं।
पर वेपन्स हैं।
एक पहली बात तो ये, तो इसलिए उसको निगलेक्ट नहीं किया जा सकता है। India को बहुत ही संभल करके, बहुत ही बच करके, लेकिन हमारे जाबाज जो सैनिक जो हैं, वो बड़े बहादुर हैं। तो इसकी भी ज़रूरत होती है केवल वेपन्स की नहीं कि आपकी हिम्मत कितनी है, कितना आपके पास जोश है। तो वो जोश हमारे सैनिकों के ऊपर है, उनके ऊपर पूरा विश्वास है पूरे भारतीयों को। जहाँ तक रही, इसके पहले मैं बोल, बोल रहा था कि एक तो होता है कि आप अमेरिका कह दिया चलो मैं India के साथ हूँ, अब वो मध्यस्थता नहीं कर सकता क्योंकि वो एक तरफ़ चला गया। जहाँ पर आएगी कि शांति वार्ता होगी या एक टेबल पर बैठाने की बात होगी तो केवल रूस कर सकता है। आज नहीं कल आप फिर से सुनेंगे, इसको देखेंगे, केवल रूस ही एक ऐसा देश है जो दोनों देशों के बीच में शांति वार्ता करवा सकता है। कितना सफल होगा, क्या होगा, वो एक अलग चीज़ है। लेकिन एक एक जी
सर सब हम बिल्कुल सही सर आ, मैं फिर से आपको माफ़ कीजिएगा रोक रहा हूँ। होम मिनिस्टर जाते हैं Russia में एक नहीं दो बार जैसे आपने बोला बिल्कुल सही।
जी जी।
किसी ना किसी कारणवश ही जा रहे हैं। और Russia ने और ये भी हम देख सकते हैं अटकलें लगाई जा सकती हैं कि Russia जब मध्यस्थता करता है तो या Russia में जब बात होती है तो चाइनीज़ रिप्रेजेंटेटिव और इंडियन रिप्रेजेंटेटिव एक टेबल पर बैठ बैठ के बैठ बैठ कर बात करते हैं।
मिल रहे हैं जी बिल्कुल।
लेकिन वहीं दूसरी ओर इनका न्यूज़पेपर फिर से एक बात कहता है जो कि इनका मुखपत्र माना जाता है China का, ग्लोबल टाइम्स, वो आके कहता है कि हिंदुस्तान के लोगों ने चाइनीज़ चाइनीज़ बॉर्डर के अंदर आकर आक्रमण किया है। जब ये लद्दाख के अंदर आ रहे थे, जब ये लेक को पार करके चाइनीज़ आर्मी आ रही थी, उसको खदेड़ने के बाद जब अब अपनी सिक्योरिटी की बात आ रही है तो वापस अपनी उस भूमि के ऊपर ये लोग जा रहे हैं जहाँ पर जो वॉर के समय China ने ओवरटेक कर ली थी, जो कि वहाँ तक गए हैं, बिल्कुल गए हैं, लेकिन वो आपकी खुद की भूमि है, वो आपकी खुद की बॉर्डर के अंदर है।
ओवरटेक किया था जी।
उसको इंटरनेशनली एक्सेप्ट करने के बाद भी एक तरह का प्रेशर China अभी बनाता हुआ नज़र आ रहा है। तो बात तो यहाँ पे सही और गलत की हो रही है ना सर। जो हिंदुस्तान भी अपना अपनी जो प्लेट लेके गया है Russia में, उस प्लेट में जो सवाल हैं वो तो यही है कि हम इस पर्टिकुलर स्टैंड स्टैंड के हैं, ये हमारा स्टैंड है कि ये हमारी ज़मीन है, इसके अंदर किसी और को नहीं आना चाहिए, ये ये सबको अभी पता है।
नहीं बिल्कुल
लेकिन China उसके बाद भी अगर इस तरह की बातें करता है और उसके बाद भी मध्यस्थता होने के बाद भी टेबल पर बैठ के भी अगर यही राग अलाप रहा है, यही झूठ बोल रहा है, तो इसके बाद क्या करेगा Russia? इसके बाद क्या Russia सिर्फ़ साइड आउट हो जाएगा या सपोर्ट करेगा? क्योंकि मध्यस्थता कराने वाले की ज़िम्मेदारी भी बन जाती है सर कि वो किसी ना किसी जगह का स्टैंड ले।
बिल्कुल सही कह रहे हैं। देखिए, China पर विश्वास नहीं किया जा सकता। China का, China की हिस्ट्री देखिए, China जिसे वो कहते हैं अपने दो मुहा साफ़, उस तरीके का है। एक तरफ़ दूसरी बात करता करता है एक बात अलग और रियल चीज़ दूसरी करता है, वो टाइम लेता है और बातों में फंसाए रखना चाहता है, मैनिपुलेट करता है। केवल चलो भाई हमारी वार्ता हो रही है, लेकिन तैयारी करता कुछ दूसरी। वो पूरा विश्व जानता है, इसको इसको किसी को बताने की ज़रूरत नहीं है। सारे लोग जानते हैं कि Russia को, Russia पर China पर आप विश्वास नहीं कर सकते। पहली बात तो ये। लेकिन ये बिल्कुल आपने सही नोट किया कि अगर मध्यस्थता होती है, क्या रूस गारंटी देता है कि भाई China यही करेगा या भारत यही करेगा, जो जो बातें हुई हैं? तो एक अलग बात है इसका इसका आप इसकी इसकी क्या रूपरेखा बनती है तो उस समय पता चलेगी। लेकिन एक ज़रूर चाहिए एक दोनों देशों के लिए भाई एक है जिसकी बात दोनों सुनते हैं, दोनों दोनों एक उसके कहने बैठ, आप ये समझ लीजिए अगर ये रक्षा मंत्री की बात मतलब मीटिंग हुई चीन के रक्षा मंत्री से, इसमें ऑफिशियल कहीं नहीं है, लेकिन इसमें मैं मैं हंड्रेड परसेंट कह सकता हूँ कि इसमें रूस का हाथ है कि किसी तरीके से कि किसी भी जो भी प्लेटफॉर्म हो रहे हैं, जो भी बन रहे हैं, कहीं कहीं इनको मिलाया जाए, बैठाया जाए कि लोग आपस में बात करके उसको उसको सुधारें। सारी बातें हुई, हर चीज़ हुआ, फिर भी China अपना वही कर रहा है जो पहले करता आ रहा है, बॉर्डर पर वही वो हरकतें कर रहा है। तो इस लेवल पे वैसे तो बात हो ही नहीं सकती थी। अगर आप देखें तो कितने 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 टाइम हो गए कि direct one to one meeting हुई हो इस टाइप से, इतने इस लेवल पर, हाई हाई लेवल पर बात नहीं नहीं हुई है अभी तक, ना होती अभी, क्योंकि दोनों के अपनी शर्तें हैं। लेकिन एक ऐसे एस सी ओ ऐसा प्लेटफॉर्म था, इसमें आ, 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 आने पर दोनों मंत्रियों के साथ बातचीत हुई। चलिए कुछ तो बात हुई, कुछ चीजें की गई, कुछ सहमति असहमति की गई। तो ये इसका इसका परिणाम है कि रूस ने इसमें जरूर मदद की। तो दूसरी चीज, जहाँ दोस्ती, देखो दोस्ती है, हम Russia यही कह रहा, मैं भी यही कह रहा हूँ, सब देख रहे हैं कि Russia कभी भाई वो क्या कर सकता है, ठीक है वो जाके लड़े आपके लिए, आप ये चाहते हो या वो, लेकिन आप लेकिन आप आप चाहते हो कि आपको अगर वो मांग रहे हैं आपसे वेपन, उन्होंने जहाँ अनऑफिशियल जो बात पता चली है, एस फोर हंड्रेड अभी थोड़ी दिन के लिए China को देने देने के लिए रोक दिया है।
बाकी जो उनके वो थे। अब बताइए आप। लेकिन India को कह रहा मैं बहुत जल्दी जल्दी कर सकता हूँ, कर करूँगा, क्योंकि उसकी एक टाइम लिमिट होती है, कुछ कोविड के नाते डिले हो रहा था। तो अभी जो बात हुई है कि हम जल्दी से जल्दी आपको आ, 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 आपका वेपन्स प्रोवाइड करेंगे जो कलाश A K two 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 zero three plus उसका प्रोडक्शन हो रहा बताइए India में होने जा रहा है।
वेपन्स प्रोवाइड कराएँगे।
तो वन ऑफ़ दी तो लेटेस्ट आधुनिक हथियार हो। यस फोर हंड्रेड आपके पास जा रहा है। सुखोई का अग्रीमेंट हुआ है, मिग का एग्रीमेंट हुआ है, लेटेस्ट फ्लाइट फाइट्स का। तो आप कहाँ देख रहे हो? यही यही तो दोस्ती है। सेम चीज़ अमेरिका भी तो कर रहा है, वो भी वो भी बेच रहा है, ठीक है, वो सामने आके खड़ा है क्योंकि उसकी प्रॉब्लम है China China के साथ।
नहीं बिल्कुल सही सर।
तो और एक एक चीज़ एक चीज़ एक चीज़ देख लीजिए, अगर आप देखेंगे पूरे दुनिया से, यूरोप, अमेरिका से China रूस के ऊपर सैंक्शन लगे हुए हैं।
अभी सर बा, बात ये इसलिए हम्म बिल्कुल।
तो कहाँ पर जो इनकी एनर्जी है, ठीक है, China से जो खरीद रहे हैं वो अलग चीज़ है, ठीक है, उसको चाहे ना खरीदे कोई प्रॉब्लम नहीं है इनको, लेकिन इनको बेचना है अपना सामान जो बेच सकते हैं। क्या एनर्जी, ऑयल, जो भी चीज़ें हैं, ये ह्यूज क्वांटिटी में, बस ऑयल के लिए पूरी पाइप चली गई है अब China. अब कैसे उनसे वो, कैसे आप, आप कहोगे नहीं जी हम दोस्ती में आप आओ, तो लेकिन वो ना हमसे दुश्मनी लेना चाहते हैं, हमसे दुश्मनी क्या, हमसे बिगड़ना चाहते हैं ना China से। चाहे वो 62 आवर में कहा है कि एक हमारा भाई है, एक हमारा दोस्त, तो मध्यस्थता किया उन्होंने।
सर सोशली सोशल सोशली भी हिंदुस्तान और Russia के टाइज काफ़ी स्ट्रांग रहे।
तो आज के जी जी।
बीच में थोड़ी बहुत डिलेज आए जब एक इंग्लिश स्पीकिंग कम्युनिटी हो गई और उसकी वजह से हिंदुस्तान के लोग थोड़ा Russia के को छोड़ के और कई जगहों पे जाने लगे। लेकिन फिर भी वो वो सिचुएशन वापस लौटती हुई नज़र आ रही है जिसमें कि सोशल टाइज हिंदुस्तान के और Russia के काफ़ी स्ट्रांग होते जा रहे हैं। लेकिन सर अब हम बात कर रहे हैं इस दौर में जहाँ पर यूएस प्ले में आ गया है। यूएस, Russia और China, आपने सही बोला, ये तीन पावर्स हैं। हिंदुस्तान इन तीन अलीट पावर्स में अगर बोलूँ तो उसके अलावा हिंदुस्तान उसमें नहीं आ रहा है, इसलिए नहीं आ रहा है कि हिंदुस्तान सिर्फ़ अपनी बॉर्डर्स को बचाने की बात कर रहा है और वो उसमें सक्षम है, बिल्कुल हमारे फौजी भाई सक्षम है, वेपनरीज तैयार हो चुकी हैं, स्ट्रैटेजीज तैयार हो चुकी हैं, लेकिन हर युद्ध में एक स्ट्रैटेजी ये भी होती है कि अपने मित्रों को बहुत ज़्यादा समीप रखा जाए, इसलिए शायद Russia की तरफ़ देखा जाना उचित होगा।
नहीं आ रहा जी, बिल्कुल।
लेकिन उसी तरफ़ सर दूसरी ओर यूएस में जो इलेक्शंस हैं, हम उसको भी अपनी साइड से बाहर नहीं कर सकते।
बिल्कुल बिल्कुल।
क्योंकि जो यूएस में जो इलेक्शंस हैं, ट्रंप के इलेक्शंस को अब जैसे जो बिडेन वहाँ पे बोल रहे हैं कि US elections is not being you know not that much of a problem for you know because of Russia but because of China. So bigger problem is China now instead of Russia. पहले उन लोगों ने एक राग अलापा था और इस पे भी मैं आपका इनपुट चाहूँगा कि कितनी, किस हद तक Russia ने Russia इन्फ्लुएंस करना चाह रहा है। मतलब बात तो यही हो रही है ना सर, एक तरफ़ पुतिन की गवर्नमेंट पे दबाव पड़ रहा है या एक उस पर लांछन लगा जा रहे हैं कि यूएस के पूरे इलेक्शंस को उन्होंने इन्फ्लुएंस किया, दूसरी तरफ़ उनके ऊपर लांछन लगाए जा रहे हैं। मैं इसलिए ये बात कर रहा हूँ सर क्योंकि government is being run by this person, एक पर्सन जिसके ऊपर ये लांछन सीधे सीधे लगाए जा रहे हैं कि आप दूसरी कंट्री के अंदर इंटेलिजमेंट कर रहे हैं, आप अपने ही यहाँ जो आपके खिलाफ आवाज़ उठा रहा है उसको आप मौत के घाट उतारने की कोशिश कर रहे हैं। तो क्या ऐसे सिनेरियो में जो सोशल टाइज और जो पॉलिटिकल टाइज हैं उसकी कोई वैल्यू रह जाती है? पहला। दूसरा सवाल, क्या यूएस जब इन्फ्लुएंस होगा, अगर यूएस में इन्फ्लुएंस है Russia का और अगर China is influencing the US elections, in that particular case the scenarios would be entirely and entirely different. In that particular case, if Russia does not come in as the friend that we expect it to be, you, China uh, एक ऐसा सिचुएशन यहाँ क्रिएट कर देगा कि जिसके बाद युद्ध ही मेरे ख्याल से कोई ना कोई युद्ध ही एक मात्र हम लोगों के लिए पॉसिबिलिटी रह जाएगी। तो सर ये दो सवाल है मेरे। पहला, value of Putin as of now because of these situations.
अगर हाँ जी। अगर अगर आप देखते हैं दो चीज़ें होती हैं। जब कोई चीज़ भी मानी जाती है जब वो आप उसको दिखा सकें कि भाई ये हो गया है। जैसे कि ब्लेम आज तीन चार साल हो गया ब्लेम करते हुए कि Russia ने इन्फ्लुएंस करके ट्रंप को जितवाया।
हम्म।
आप ये बताइए। लेकिन चार साल उनका यही चलता रहा, जितनी कमीशन, जितने कमिटीज बन रही थी सब बनी, लेकिन अभी तक उनके पास कोई आ, ऐसा कोई भी वो नहीं मिला कि जिससे वो कहें नहीं Russia इसमें इन्वॉल्व थी। पहली बात तो ये, अगर उनके पास नहीं है, वो खुद कह रहे हैं उनके पास नहीं है अभी तक, लेकिन है, अब आप ज़बरदस्ती करो, नहीं जी आपने ये किया है, लेकिन हम उसको आपको सर्टिफाई नहीं कर पाऊँगा।
सर लेकिन लेकिन सर हमारे पास इस तरह से फैक्ट्स तो नहीं है, लेकिन सिचुएशंस भी तो कुछ इस तरह की बनती हैं।
पहली हाँ।
Russia China सॉरी ये यूएस कहीं अटैक करने की सोचता है, पहले पहले सोचता था, अटैक करता था, युद्ध होते थे, काफ़ी समय तक चलते थे, और उसके बाद एक तरह से पैरासाइटिक नेचर होता है, होता ही है युद्ध जीतने के हारने के बाद पैरासाइटिक नेचर दूसरी जो जीती हुई कंट्री होती है उसका China ने हिंदुस्तान के साथ किया। केवल एक मेरे ख्याल से हम लोग ये कह सकते हैं कि हिंदुस्तानी एक ऐसा था, युद्ध जीतने के बाद पाकिस्तान के साथ वो पैरासाइटिक नेचर नहीं हुआ। यूएस ने भी जहाँ जहाँ पर अटैक किया उसके बाद वहाँ से भी पैरासाइटिक नेचर रहा। लेकिन सर आज की सिचुएशन ऐसी हो गई है कि यूएस बोलता है किसी को धमकाने के लिए जाता है, Russia वहाँ अपने दो व्यक्तियों को भेजता है, केवल दो, वो जाते हैं, वापस आते हैं, युद्ध की स्थिति खत्म हो जाती है। तो सर इसको क्या माने? ये चीज़ें कहीं ना कहीं तो इशारा करती हैं सर।
नहीं, आप, आप नहीं, नहीं इशारा करती हैं, लेकिन आप देख कितनी अच्छी बात है। चाहे आप आप सीरिया ले लीजिए, कहाँ लीजिए, जहाँ जहाँ Russia खड़ा हो गया, मतलब वहाँ जाके दो आदमी नहीं गए, उनकी पूरी पूरी बटालियन वहाँ खड़ी है, वो सीधे वहाँ युद्ध चल रही है, समझ लीजिए युद्ध चल रहा है जिसको लोग बचा रहे हैं।
हम्म। हाँ सर, वो
तो अ, आप इराक देख लीजिए, वहाँ Russia नहीं गई, उन्हें बर्बाद कर दिया। और भी कंट्री दीजिए जहाँ जाए लोग गए वहाँ बर्बाद कर दिए। तो Russia एक ऐसा देश है जो जो स्लेव नहीं बनाना चाहता। हर कंट्री का अपना इंटरेस्ट होता है उस कंट्री में, इसी बात नहीं है कोई फ्री नहीं करता, कोई इसे नहीं करता, लेकिन भाई कम से कम उस देश को में फ्रीडम तो रहने दो, उस देश को बचा के रखो।
नहीं सर, इस इस पॉइंट पे ये जो आपका पॉइंट है इस पे मैं ज़रूर एक और डिबेट करूँगा, क्योंकि हम फिर बात करेंगे यूरोप की। आज आज हम दूसरी जगह जा रहे हैं, लेकिन यूरोप यूरोप का इस इस मामले में कहना दूसरी बात है, क्रिमिया का कहना दूसरा अलग है और यूक्रेन का कहना अलग है।
ठीक है, हाँ।
लेकिन इस विषय में हम बात करेंगे सर अगली डिबेट में, क्योंकि आज हम इस मुद्दे से चले जाएँगे।
देख बिल्कुल।
मैं वापस इस मुद्दे को लेके आता हूँ हिंदुस्तान की नजरिए की, हिंदुस्तान की तरफ़, और हम बात कर रहे हैं सर दूसरे दूसरे पॉइंट की, जहाँ पर सीधा सीधा पुतिन जो लीडर है अभी Russia के, उनके ऊपर लांछन लगता है कि उनके खिलाफ उठने वाली आवाज़ को पूरी तरह से दबाने की चेष्टा की गई और वह जो सेकंड जो ऑपोजिशन लीडर है उसको मौत के घाट उतारने की ये ये सीधा आरोप लगा सर।
देखिए देखिए देखिए, इसको आप लोगों ने, मीडिया ने उसको अपोजिशन लीडर बना दिया, ऐसा कुछ नहीं है। नवाल्स्की जी यहाँ के कोई लीडर नहीं है, एक छोटा सा ग्रुप है उनका। यहाँ पर अगर देखिए तीन से चार पार्टियाँ हैं, इजिन Russia है, लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी और कम्युनिस्ट पार्टी, एक और पार्टी है वो भी डेमोक्रेटिक पार्टी है। तो तीन चार पार्टियाँ तो यहाँ के चार जो है पार्टियाँ काम कर रही हैं, इलेक्शन में कर रही हैं, इलेक्शन में प्रेसिडेंट खड़ा करती हैं, वो करती हैं। लेकिन एक ग्रुप ऐसा है जो डिस्ट्रक्ट करना चाहता है लोगों को वो, और उसमें पुतिन का किसी कोई हाथ नहीं है। अगर आप देखें, आप ज़बरदस्ती कहें कि क्योंकि कह कह कौन रहा है, ये यूरोप कह रहा है, कह कौन रहा है, ये अमेरिका कह रहा है, उसके इंटरेस्ट में है। यहाँ थोड़ा सा कुछ हो जाता है, आप आज पूरा यूरोप जल रहा है, पूरा अमेरिका जल रहा है, आज सौवां दिन हो गया वहाँ पर लगातार जो है वहाँ जो है डेमोन्स्ट्रेशन हो रहे हैं और बहुत बुरी तरह से हो रहे हैं, चाहे वो फ्रांस में हो, चाहे वो अभी यूके में हो, चाहे अमेरिका में हो, उस पर आप बात नहीं करते। यहाँ अगर थोड़ा सा हो गया कि लोग यहाँ अगर हो गया और उन्हें अपनी उसको उसको आगे नहीं बढ़ने दिया, तोड़ फोड़ नहीं करने दिया, तो उसको आप कहेंगे नहीं अरे तो कुछ वो है, हम तो यहाँ की जनता चाहती है ऐसा हो।
आप यूरोप क्यों परेशान होना चाहता है इसमें? यहाँ शांति है, यहाँ लोग आराम से जो जनता है, ये किसी को, या मैं नहीं देख रहा किसी को जेल में भरा जा रहा। आज हम जो बातें कर रहे हैं, इतने में तो एक जमाना था आप जेल चले जाते, लेकिन आज आप खुल के बात कर सकते हैं। अभी मैं एक चैनल के लिए रिपोर्टिंग कर रहा था क्रेमलिन से, वहां बैठ करके, वहां क्रम आप नहीं कर सकते, लेकिन वहां से पुलिस गई, लेकिन हमको, हमसे कुछ नहीं बोली, बात करने दी, इंटरव्यू देने दी। तो इतनी फ्रीडम कहाँ मिलेगी? तो इसके लिए थोड़ा सा आपको कष्ट सहना पड़ेगा। अगर नवाल्स्की की बात करें, वो एक, एक बहुत अच्छे लीडर हैं, बड़े अच्छे तमाम वो चीजें मुद्दे उठाते हैं करप्शन के, बिल्कुल सही है, इसके हम लोग सब मानते हैं। लेकिन लोगों को आप रोड पर न लेके आइए, लोग डिस्ट्रक्टिव न बनाइए। यहाँ दूसरी या दूसरी तरह की, यहाँ से यहाँ डेमोन्स्ट्रेशन वाला माहौल नहीं है। इनके जीन्स में आज सत्तर साल से वो कम्युनिज्म का वो भरा हुआ है। ये नहीं चाहते कि देश में, अगर आप देखे हो नाइन्टीज में सेम यही हो रहा था। क्या हुआ? एकदम नीचे गिर गए थे, ना इनका कोई वक़्त थी ना कुछ था। टू थाउजेंड सब धीरे धीरे आज जो है बीस साल में फिर से एक लेवल पे गए। आप कह रहे हो कि हाँ सुपर पावर है, क्यों? क्योंकि स्ट्रिक्टनेस से लोग मेहनत किए, काम किए, न कि केवल भाई हम डेमोक्रेसी डेमोक्रेसी डेमोक्रेसी। डेमोक्रेसी का मतलब क्या होता है? आप बाहर निकल के हाय हाय करो, आप लिखो जो लिखना है। का आपने नहीं देखा किसी को पकड़ते हुए? मैं खुद जर्नलिस्ट हूं, मैं देखता हूं कितने लोग हैं। आप बिल्कुल कुछ गलत चीजें लिखना चालू कर दोगे, कुछ गलत चीजें देश के लिए करना चालू कर दोगे, तो तो कोई भी देश का जो है
तो सर बात बात यही, हम फिर हम बात यही कर रहे हैं ना कि जैसे जो लांछन लगे हैं आ, मारे मार दिए जाने के या इसके, तो उस
लांछन लांछन ना, वो लांछन नहीं लगे हैं। आप उसको सर्टिफाई करो, आप उसको बताओ, दिखाओ। यहाँ इन्होंने उनको वो नवाल्स्की बहुत हाई हैवी उनको डायबिटिक है, वो सवेरे कुछ भी नहीं खाना खाए, उठ के चाय पी लिए और जा करके वो वहां पर दो दिन, दो भी दो दिन तीन दिन जब यहाँ रहे हॉस्पिटल में, कोई कुछ भी नहीं मिला उनको। बताइए, कोई ऐसा देश ऐसा, ऐसा थोड़ी है कि नहीं भाई इनको खुद गवर्नमेंट कर रही है, इनको भेजा जाए, अगर जहां जाना चाहते हैं उनको जाने दीजिए। अब बताइए, इनकी प्लेन इन्होंने उनको जर्मनी भेजा, जाने की इजाजत दी। आप सोच रहे हो इसे आप जा सकते हो, बाहर निकल सकते हो? अगर आप इस इस टाइप का काम हम मैं किया हूं, आप हम मैं जाने दूंगा किसी को? अगर उस, मतलब हम पकड़ सकते हैं, उनको क्यों नहीं रखे? वहां ज्यादा मास्को ला सकते थे हॉस्पिटल में, लेकिन नहीं कहा, उनको फैमिली को फ्रू फुल दे दिया कि जहां ले जाना है वहां आप ले जा सकते हो।
तो उन्होंने जर्मनी कहा, जर्मनी। जर्मनी में जाते हैं उनको प्रॉब्लम आ गई कि देखो ये हो गया, वो तो रिपोर्ट मांगे, रिपोर्ट दो। आप ज़बरदस्ती कहने से आज की डेट में हर चीज़ जब देखो डेली एक सैंक्शन लगा देते हैं यूरोपियन, वो तो बहुत मज़े आया। यहाँ देखिए आज पाँच छह साल में ये खुद जो है समृद्ध हो गए, अपने, अपना, अपने प्रोडक्शन, अपना हर चीज़, एक चीज़ शॉप में जाइए एक दिन कभी मैं ऑनलाइन आप करके दिखाऊँगा, दो चीज़ तब नहीं थी, आज इनकी अपनी उपजाई हुई, इनकी बनाई हुई, तो जनता इसमें खुश है।
ठीक है सर, जनता खुश है, सामाजिक व्यवहार अलग बन रहा है। तो अब क्योंकि हम प्रोग्राम के एंड पे आ रहे हैं तो लास्ट में अगर मैं ऐसा कंक्लूड करूँ कि यदि कोई भी एडवर्स कंडीशंस होती हैं, कोई भी वॉर टाइप सिचुएशन होती है, तो हिंदुस्तान Russia की तरफ़ अगर नज़र लगाए बैठा है कि वो मित्र है, मित्र की तरह आएगा सामने, जैसा कि आपने बताया, जो आपने पॉइंट्स रखे, फैक्चुअल पॉइंट्स रखे, और मैं दर्शकों को भी इस पे निवेदन करूँगा कि कमेंट सेक्शन में अपने सवाल रखें, फेसबुक में अपने सवाल रखें, हम अगले मीट में वो चीजें डिस्कस करेंगे Dr. Rameshwar जी से और Russia के और एनालिस्ट से, यूएस में बैठे एनालिस्ट से, कि Russia की तरफ़ हिंदुस्तान मित्र की दृष्टि से देख सकता है और यह आस लगा सकता है कि यदि ऐसी युद्ध जैसी कोई सिचुएशन बनी तो सिचुएशन को नॉर्मलाइज करने के लिए, सिचुएशन को बचाए रखने के लिए Russia वहाँ पर खड़ा होगा। जैसे कि आज वो मीडिएटर की तरह खड़ा।
बिल्कुल, इसमें दो राय नहीं।
दूसरी तरफ़ हिंदुस्तान के और Russia के जो सोशल टाइज हैं वो स्ट्रांग होते जा रहे हैं, वहाँ की जो पब्लिक है, और बहुत जरूरी होता है कि पॉलिटिकल टाइज तो अलग बात रही, लेकिन सोशल टाइज अच्छे होने चाहिए। सोशल टाइज शायद Russia के हिंदुस्तान के साथ ऐसे हैं या ऐसे बन जाते हैं जो कि भाषा के अलग होने के बावजूद, एक कम्युनिकेशन गैप होने के बावजूद भी स्ट्रांग हैं, जो भावनात्मक भी बनते हैं और लंबे भी चलते हैं। तो ऐसे में सरकारों के ऊपर भी एक दबाव रहता है, हिंदुस्तान की सरकार के ऊपर भी, रशियन सरकार के ऊपर भी, कहीं ना कहीं तो ये दबाव मानेगा, चलेगा, और हम मान के चलेंगे कि ऐसा दबाव रहेगा कि ये दोनों सरकारें एक दूसरे के, के साथ में हमजोली बन के चलती रहें। बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका। और जी जी जी
अगर मैं ए, एक दो दो सेकंड लूँगा कि अगर आप देखें, अगर ऐसी कोई बात होती, अभी जस्ट विजिट होने जा रही है अक्टूबर अक्टूबर एंड नवंबर बिगनिंग में पुतिन की India में, अगर ऐसी कोई बात होती, ऐसी कोई अंदर में होता, तो मेरे ख्याल से ये विजिट ना हो पाती।
जी जी।
इसलिए तो हमको पूरा India को, भारत को पूरा विश्वास है कि जब भी कोई, अब ये ज़रूरी नहीं कि वो आज आज खड़ा होकर कहते हैं कि नहीं हम अब आपके साथ हूँ।
तो बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका इन सारी बातों को क्लियर करने के लिए, और आपसे जरूर मुलाकात होगी, बात करेंगे अगली बार हम जब मिलेंगे तो यूरोप की और Russia की दोनों के रिलेशंस की बात करेंगे।
जी ज़रूर, धन्यवाद।
दर्शकों, आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया इस डिस्कशन में जुड़ने के लिए। आप लोगों से फिर मुलाकात होगी अगले एपिसोड में मिसफायर के। तब तक के लिए जय हिंद।
जय हिंद।